एपिसोड नंबर 80 की स्टार्टिंग होती है और यान ब्लश करते हुए फूजिन चेन से कहती है, मैं ये नहीं पहनूँगी। तो फूजिन चेन आगे बढ़ते हुए कहता है, तुमको ये पहनने की जरूरत भी नहीं है और मैं जाकर तुम्हारे लिए नॉर्मल स्विम सूट ढूंढ कर लाता हूँ। फिर यान कहती है, तुम्हारा शुक्रिया। और वहीं दूसरी तरफ सभी लोग नाचते हुए कह रहे होते हैं, चलो पार्टी खत्म हो गई है, कहीं और चलते हैं। फिर दूसरा कोई कहता है, बिल्कुल सही, चलो चलते हैं। और मॉम मन में कह रही होती है, बच्चों जो मैंने तुम्हारे लिए महान अवसर बनाया है तुम उसे मत गवाओ। और तभी उनका फोन रिंग होने लगता है और फिर वो फोन उठाकर कहती है, हेलो क्या हुआ फूजिन चेन? अब सामने से फूजिन चेन चिल्लाते हुए कहता है, मॉम तुम यान को इस तरह का स्विम सूट कैसे दे सकती हो, वो अभी भी जवान है और तुम प्लीज अपने व्यवहार पर ध्यान दो। और फिर मॉम गुस्से से चिल्लाते हुए उससे कहती है, इसमें कोई शक नहीं, ये सब मैंने तुम्हारे लिए किया। और तभी फोन कट हो जाता है और मॉम गुस्से से पागल होते हुए कहती है, जैसे ही मुझे मेरा पोता मिल जाएगा मैं तुम्हारी बिल्कुल भी परवाह नहीं करूंगी। और वहीं दूसरी तरफ फूजिन चेन यान के पास एक स्विम सूट लेकर आता है और उससे कहता है, यान तुम्हारा इस स्विम सूट के बारे में क्या ख्याल है? तब यान कहती है, हाँ ये ठीक लग रहा है। फिर फूजिन चेन कहता है, अच्छा ठीक है, अंदर लॉकर रूम है, जाकर तुम चेंज कर लो, मैं यहाँ तुम्हारा इंतजार करता हूँ। तब यान कहती है, हाँ ठीक है। और फिर सीन शिफ्ट होता हमें कुछ समय बाद का समय दिखाया जाता है जहाँ यान चेंज कर कर आ जाती है और कहती है, अच्छा मैंने चेंज कर लिया है, चलो चलते हैं। हालांकि ये स्विम सूट थोड़ा टाइट है। और वहीं फूजिन चेन उसे स्विम सूट में देख ब्लश करते हुए मन में कहने लगता है, वो इस स्विम सूट में कितनी ज्यादा अट्रैक्टिव लग रही है। और तभी फूजिन चेन उसकी बॉडी को शर्ट से ढकते हुए कहता है, तुम इसे पहन लो। तब यान कहती है, लेकिन ये सूट बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। और फिर फूजिन चेन कहता है, वैसे मैं ये नहीं चाहता कि दूसरे लोग तुम्हें इस तरह देखे। उसकी ये बात सुन यान ब्लश करते हुए कहती है, हाँ ठीक है। और फिर वो मन में कहने लगती है, ये पहली बार है जब किसी ने मुझे इस तरह प्यार किया है। फिर वो दोनों बाहर आते हैं और यान कहती है, यहाँ पर कितना ज्यादा कचरा हो चुका है, लेकिन बाकी सब लोग कहाँ गए और क्या पार्टी खत्म हो चुकी है, या कोई यहाँ पर है जो हमें ये बता सकता है? और फिर यान पीछे घूमते हुए कहती है, चलो अब जबकि सब लोग जा चुके हैं तो हम भी वापस चलते हैं। और तभी यान का बैलेंस बिगड़ता है और वो पूल में गिरने लगती है और फूजिन चेन उसका हाथ पकड़ते हुए कहता है, यान ध्यान से। और फिर वो दोनों ही पूल के अंदर गिर जाते हैं और यान मन में कहने लगती है, अरे नहीं मुझे तैरना नहीं आता। और वहीं फूजिन चेन मन में कहता है, यान शांत हो जाओ और इस तरह पानी में मुंह खोलना तुम्हारे लिए डेंजरस हो सकता है। और फिर फूजिन चेन यान को ऑक्सीजन ट्रांसफर करने लगता है और वहीं यान मन में कहने लगती है, उसके लिप्स बहुत ही ज्यादा गर्म है और वो मुझे ऑक्सीजन ट्रांसफर कर रहा है। और फिर वो दोनों ही पानी के बाहर आ जाते हैं और यान मन में कहती है, मैं अभी अभी मौत के बहुत ही ज्यादा करीब थी। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 80 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।